अस्सलाम वालेकुम। फर्स्ट ईयर physics का चैप्टर नंबर थ्री मोशन चल रहा है हमारा, और अभी तक इस चैप्टर के हम लोग पांच lecture जो है वो कवर कर चुके हैं, जिसके अंदर अच्छे खासे टॉपिक्स जो है हम लोगों ने पढ़ लिए हैं। और अभी इसके जो है वो सिर्फ दो टॉपिक्स रहते हैं जो कि अगली वीडियो के अंदर जो है हमारा इस, इस चैप्टर की थ्योरी जितनी भी है वो ख़त्म हो जाएगी। एक टॉपिक को आज इस वाले lecture के अंदर हम लोग कवर करेंगे और फिर जो एक बच जाएगा फ्रिक्शन वाला टॉपिक, उसे हम लोग जो नेक्स्ट वीडियो के अंदर कवर करके इस चैप्टर की थ्योरी सारी की सारी ख़त्म कर देंगे। तो आज का जो हमारा lecture है, सबसे पहले तो ये lecture नंबर सिक्स है चैप्टर नंबर थ्री का, जो कि मोशन है। और आज जो हम लोग टॉपिक कवर करने जा रहे हैं वो आपके पास Inclined Plane है, और साथ ही साथ इसके जो है वो आपके पास तीन केसेस हैं, तीन और चौथा एक जो वो हम खुद से ऐड करके जो आपके न्यूमेरिकल्स के अंदर इस्तेमाल होगा बेसिकली। तो चौथा टॉपिक, चौथा जो केस है इसका वो भी हम लोग जो है वो देख लेंगे। और काफ़ी मज़ेदार ये टॉपिक है, काफ़ी आसान भी है, और ये आप लोगों ने जो है वो मैट्रिक के अंदर भी पढ़ा हुआ है। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले Inclined Plane की डेफिनेशन के साथ, और Inclined Plane, Plane को देखते हैं कि ये होता क्या है। A surface which makes an angle theta with horizontal is called inclined plane. एक ऐसी सरफेस, एक ऐसा तख्ता, या फिर आपके पास एक ऐसी कोई सी भी चीज़ कि जो हॉरिजॉन्टल सरफेस के साथ या हॉरिजॉन्टल आपके पास जो ग्राउंड है, जिसे हम लोग बेसिकली ग्राउंड बोलते हैं, उसके साथ अगर वो एंगल बनाए तो हम उस चीज़ को क्या बोलते हैं? Inclined Plane. आपने अपनी डेली लाइफ के अंदर जो ये बहुत जगह के ऊपर देखा होगा। इसे हम लोग जो सिंपल मशीन भी कहते हैं। ये आपके पास सिंपल मशीन है, आ, सिंपल मशीन की कैटेगरी के अंदर आती है। और सिंपल मशीन क्यों बोलते हैं कि ये हमारे काम को आसान कर देता है। और इससे काम हम लोग क्या ले रहे होते हैं कि वैसे चीज़ों को लिफ्ट करना। अगर फ़र्ज़ करो कि ये हमारे पास ग्राउंड है, ये हमारे पास ग्राउंड है और इसके ऊपर एक जो है वो आपके पास बॉक्स रखा हुआ है जो जो कि काफ़ी ज़्यादा जो है वो भारी है, ठीक है, अच्छा खासा पचास साठ के जी का जो ये ब्लॉक ब्लॉक है, पचास तक पचास तक का कर लो कि ये पचास के जी का ब्लॉक है। तो इसे लिफ्ट करना इस तरह से वर्टिकली अपवर्ड काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है। आ, अगर वैसे आप लिफ्ट करो, मतलब डायरेक्ट इस तरह से जो है वो वर्टिकली लिफ्ट करो तो काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है। तो आ, इसको मतलब इस चीज़ को आसान करने के लिए हम लोग क्या करते हैं कि Inclined Plane का इस्तेमाल करते हैं, Inclined Plane का इस्तेमाल करते हैं। और यहाँ पे जो एक तख्ता रख देते हैं, जितनी भी हाइट तक हमें जो है वो ब्लॉक को पहुँचाना होता है, हम इस तरह से जो है वो उसका Inclined Plane बना के यहाँ से उस ब्लॉक को इस तरह से जो है वो लेके जाते हैं। तो काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाता है हमारे लिए ब्लॉक को इस तरह से ऊपर हाइट तक लेके जाना, तो तभी इसको जो है वो हम लोग सिंपल मशीन कह रहे होते हैं। और ये आपने अक्सर जो है वो ट्रक्स के अंदर देखा होगा कि आपके पास जो है वो ट्रक इस तरह से लगे होते हैं कंटेनर, और उनके अंदर जो सामान भरा जा रहा होता है, बेसिकली ये जो है इसके टायर होते हैं, तो उनके अंदर जो सामान भरा जा रहा होता है इस तरह से Inclined Plane जो है वो लगा के यूँ मजदूर जो है ऊपर इसके ऊपर जो है वो भर रहे होते हैं सामान। और भी काफ़ी सारी जगहों के ऊपर इसका इस्तेमाल होता है। तो ये इसी वजह से जो है सिंपल मशीन है कि ये हमारे इस काम को कि जो वर्टिकली हम लोग अपवर्ड डायरेक्शन के अंदर लिफ्ट कर रहे थे चीज़ों को, जो कि काफ़ी मुश्किल था, उसे इसने आसान बना दिया। अब अगर हम लोग देखें तो इसकी दो कंडीशंस हैं, Inclined Plane की दो कंडीशंस हैं कि जो एंगल है हमारे पास सरफेस का, इस प्लेन का, और जो आपके पास हॉरिजॉन्टल जो है वो ग्राउंड है, उसका ज़ीरो से जो है वो बड़ा होना चाहिए। क्योंकि अगर ज़ीरो होगा, फ़र्ज़ करो कि आपके पास हॉरिजॉन्टल है और आप जो है वो एक प्लेन लेके आए और उसका एंगल ज़ीरो बना दिया, ज़ीरो का मतलब कि बिल्कुल प्लेन के साथ, इस ग्राउंड के साथ, ये ये आपके पास ग्राउंड है और आपने क्या किया कि प्लेन को ग्राउंड के साथ यूँ लगा दिया, तो एंगल कितना है ज़ीरो, तो ये Inclined Plane थोड़ी कहलाएगा, ये तो वही आपके पास ग्राउंड ही बन गई, मतलब उसी की सरफेस के साथ बराबर हो गया ये। तो एक कंडीशन क्या है कि ज़ीरो से बड़ा होना चाहिए, जो एंगल होता है ये ज़ीरो से जो बड़ा होना चाहिए और 90 से छोटा होना चाहिए। 90 से छोटा क्यों? क्योंकि अगर आप 90 डिग्री पे के एंगल पे रखोगे किसी प्लेन को तो वो भी Inclined Plane नहीं कहलाएगा, वो तो वर्टिकल हो जाएगा और वही चीज़ आपको करनी पड़ेगी कि डायरेक्ट जो अपवर्ड अपवर्ड डायरेक्शन के अंदर लिफ्ट करो, तो फिर इसका फ़ायदा एंगल जो है इसकी कंडीशन क्या है कि एंगल 90 से छोटा हो और ज़ीरो से बड़ा होना चाहिए। तो इस तरह की आपके पास आ, इस तरह का अगर प्लेन हो आपके पास कि जिसका एंगल ग्राउंड के साथ ज़ीरो से जो है वो ज़्यादा और 90 से कम बन रहा है, तो वो वाला जो प्लेन है वो आपके पास क्या कहलाता है, Inclined Plane. तो बस ये छोटी सी इसकी जो है वो एक्सप्लेनेशन थी, या इसकी डेफिनेशन थी कि ये क्या करता है, क्या होता है, ये मतलब सिंपल मशीन के अंदर आता है। और अब जो है वो आ, हम लोग बढ़ते हैं इसकी स्पेशल केसेस के ऊपर, और जो इसके केसेस हैं उसे पढ़ने से पहले यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं कि इस ब्लॉक के ऊपर सबसे पहले तो आपको इसकी वर्डिंग जो है वो अपने नोट्स के अंदर मिल जाएगी कि कंसिडर करो एक ब्लॉक है जिसका मास जो है वो आपके पास एम है, ठीक है, जिसका मास जो है वो आपके पास एम है, और इसे हमने एक Inclined Plane के ऊपर जो है वो रखा हुआ है जो कि एंगल बना रहा है थीटा हॉरिजॉन्टल के साथ, इसे हमने जो है वो Inclined Plane के ऊपर रखा हुआ है। अब इस ब्लॉक के ऊपर तीन फोर्सेस एक्ट कर रही होंगी जो कि हमने यहाँ पे बनाई हुई हैं। यहाँ पे लिख देते हैं कि थ्री फोर्सेस, बाकी जो वर्डिंग है वो आपको नोट्स वगैरह से मिल जाएगी तो वहाँ से आप देख लेना, यहाँ पे सिर्फ हम लोग समझ रहे हैं। और वो वर्डिंग हमने बेसिकली यहाँ पे डिफाइन भी कर दी कि let us consider a block of mass M, और वो सारी की सारी चीज़ें कि यहाँ पे पड़ा हुआ है, और आ, जो जो प्ले, प्लेन है, Inclined Plane है, वो एंगल बना रहा है थीटा हॉरिजॉन्टल के साथ। अब यहाँ पे थ्री फोर्सेस लग रही हैं, three forces are acting on the block. उस ब्लॉक के ऊपर जो है वो आपके पास तीन फोर्सेस लग रही हैं और वो तीन फोर्सेस कौन-कौन सी हैं? सबसे पहली फोर्स जो है वो आपके पास वो तो वेट की फोर्स है, वेट की फोर्स जिसे हम लोग जो है डब्ल्यू से डिनोट कर रहे हैं, और इसकी डायरेक्शन क्या है? सेंटर ऑफ ग्रेविटी से नीचे की तरफ। ये आपके पास जो है वो अगर ग्राउंड है, या आपके पास अर्थ है, ज़मीन है, या फिर इसको ग्राउंड बोल रहे हो, तो हमें पता है कि जो वेट की फोर्स है वो इस तरह से नीचे की तरफ लग रही होती है। तो सेंटर ऑफ ग्रेविटी से हमने इस तरह से नीचे की डायरेक्शन में वेट की फोर्स बता दी कि ये इसके ऊपर जो है वो लग रही है। दूसरी फोर्स कौन सी है? दूसरी फोर्स जो है वो नॉर्मल रिएक्शन फोर्स है। नॉर्मल रिएक्शन फोर्स या फिर नॉर्मल रिएक्शन की फोर्स, आर से, कैपिटल आर से जो है उसको डिनोट करते हैं। और नॉर्मल का मतलब क्या होता है कि परपेंडिकुलर जो है वो डायरेक्शन के अंदर ये लगती है, जिस भी सरफेस के ऊपर आपने कोई चीज़ अगर रखी हुई हो। और हमने जो इसकी एग्जांपल न्यूटन के थर्ड लॉ के अंदर देखी थी कि ये आपके पास टेबल है और इसके ऊपर बुक पड़ी हुई है, तो इसकी वेट की फोर्स जो है वो नीचे लग रही है और परपेंडिकुलरली ये जो सरफेस है इसके ऊपर फोर्स लगाता है इस तरह से अपवर्ड डायरेक्शन के अंदर। अब चूंकि ये वाला जो प्लेन है ये हमने टिल्ट करके रखा हुआ है, इस तरह से एंगल के ऊपर रखा हुआ है, लेकिन जो ये सरफेस है वो जो फोर्स लगाएगा इस बॉडी के ऊपर वो नॉर्मली लगाएगा। नॉर्मल का मतलब कि परपेंडिकुलर लगाएगा। तो इस प्लेन के परपेंडिकुलर बिल्कुल जो है वो एक फोर्स लग रही होगी जो कि नॉर्मल रिएक्शन फोर्स है, जिसे हम लोग कैपिटल आर से डिनोट कर रहे हैं, जो कि इस ब्लॉक के ऊपर लग रही होगी इस प्लेन की तरफ से। तीसरी फोर्स इसके ऊपर कौन सी हो सकती है? फ्रिक्शन की, जो कि इस प्लेन की सरफेस और जो ब्लॉक है हमारे पास इसके दरमियान होगी। तीसरी फोर्स कौन सी है? फोर्स ऑफ फ्रिक्शन, फ्रिक्शन की फोर्स, और इसे हम लोग जो है वो स्मॉल एफ से डिनोट कर रहे हैं। और इसकी डायरेक्शन जो है वो आपके पास कुछ इस तरह से होगी, इस डायरेक्शन के अंदर ये फोर्स लग रही होगी जिसने इसको जो है वो अभी फ़िलहाल अगर हम लोग देखें तो रोक के रखा हुआ है। वो आगे केसेस हैं कि कब जो है वो अगर ब्लॉक मूव कर रहा हो तो आपके पास जो है वो इक्वेशन क्या बनेगी फोर्स की, ये कितनी फोर्स से नीचे जाएगा, और अगर रेस्ट में हो तो फिर आपके पास जो है वो इक्वेशंस क्या क्या होंगी, तो वो केसेस हैं। अभी फ़िलहाल आप लोग देखो कि ये तीन फोर्सेज जो है इसके ऊपर लग रही हैं, एक फ्रिक्शन की फोर्स और एक आपके पास जो है नॉर्मल रिएक्शन की और एक आपके पास जो है वो वेट की। अब हमें क्या करना पड़ेगा यहाँ पे कि वेट को रिजॉल्व करना पड़ेगा अपनी आसानी के लिए। आ, जो है वो उस इसका जो मकसद है वेट को रिजॉल्व करने का, ये आपको आगे थोड़ी देर में जो है पता लग जाएगा। अच्छा, अब इसको रिजॉल्व किस तरह से करें? ये तो वर्टिकली डायरेक्शन के अंदर आया हुआ है और ज़्यादातर हम लोग क्या करते हैं कि एक्सिस जो है वो इस तरह से लेते हैं कि वर्टिकल जो है हम लोग यूँ करते हैं, इसको बोल देते हैं कि ये वाई एक्सिस है और इसको बोल देते हैं कि ये एक्स एक्सिस है। लेकिन ऐसा लाजमी नहीं कि हमेशा जो है वो आपके पास वाई एक्सिस यही वाला हो और एक्स एक्सिस जो है वो आप यही वाला लो, मतलब कोई कैद नहीं है। आप जो है वो किसी भी चीज़ को एक्स एक्सिस बना सकते हो, किसी भी चीज़ को वाई एक्सिस बना सकते हो। मतलब अगर मैं यूँ करूँ कि भाई मैं यूँ नहीं ले रहा एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस को, बल्कि मैं बोल रहा हूँ कि ये मेरा जो है वो वाई एक्सिस है और परपेंडिकुलरली मैंने एक जो है वो एक्सिस ड्रॉ किया इस तरह से एक्स एक्सिस, मतलब ये कि इन दोनों के दरमियान एंगल जो है वो 90 डिग्री है, तो ये मेरा जो है वो प्लेन है, मतलब मैं इसके ऊपर काम करना चाह रहा हूँ। तो आप इस तरह से भी जो है वो एक्सिस को ले सकते हो और यहाँ पे हम लोग यही करने वाले हैं वेट को रिजॉल्व करने के लिए। और रिजॉल्व क्यों करेंगे? क्योंकि हमारे पास जो फोर्सेज हैं, जो कंपोनेंट्स हैं वेट के, और ये जो फोर्सेज हैं ये सारे के सारे एक ही एक्सिस के अंदर में जो मिल जाएंगे। ये अगर हम लोग देखें तो दोनों आपस में परपेंडिकुलर हैं, और हाँ ये दोनों जो है वो आपस में परपेंडिकुलर है, ये पैरेलल है इस तरह से और ये परपेंडिकुलर है, इन दोनों के दरमियान 90 डिग्री का एंगल बन रहा है। तो अगर हम जो है वो इन दोनों को ही एक्सिस ले लें, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस ले लें, तो वेट क्या रिजॉल्व हो जाएगा? वेट के भी हमें कंपोनेंट मिल जाएंगे एक्स और वाई के अंदर, और उसका जो है मकसद क्या होगा वो आप लोगों को थोड़ी देर में भी पता लग जाएगा। अभी हम लोग क्या करने वाले हैं कि कंसिडर करो कि ये हमारे पास जो है एक्सिस, एक्स एक्सिस है, ये वाला हमने ले लिया कि ये हम लोग बोलेंगे हॉरिजॉन्टल एक्सिस या फिर एक्स एक्सिस। हॉरिजॉन्टल एक्सिस भी बोल सकते हो आ, या फिर इसे जो है वो आप एक्स एक्सिस भी बोल सकते हो कि प्लेन को हमने एक्स एक्सिस ले लिया। कंसिडर ये जो आपके पास प्लेन है एज एक्स एक्सिस, और जो वाई एक्सिस है वो कुछ इस तरह से ले लो, ये हमारा वाई एक्सिस है, ये वाला वाई एक्सिस है जो कि नॉर्मल रिएक्शन वाला था, इसको हमने जो वो वाई एक्सिस ले लिया। अब अगर हम लोग देखें या फिर अगर हम लोग जो है वो वेट जो है इसको रिजॉल्व करें इसके कंपोनेंट्स के अंदर, तो हमें क्या क्या कंपोनेंट्स मिलेंगे। एक एंगल जो है वो यहाँ पे बन रहा है और यही वाला जो एंगल होगा वो यहाँ पे हमें मिलेगा <clears throat> थीटा, क्योंकि अगर हम लोग देखें तो ये परपेंडिकुलर था, <clears throat> ये वाला जो हमारे पास नॉर्मल रिएक्शन फोर्स थी, इसका मतलब कि ये परपेंडिकुलर, और यहाँ पे जो आपके पास पैरेलल के अंदर एक और चीज़ आ रही है ये वाली फोर्स वाली, तो इसका मतलब कि ये वाला जो एंगल है और ये वाला जो एंगल है ये बराबर होगा। अगर मैं इसको जो है वो उठा के इस तरह से करके बनाऊँ तो ये वाला एंगल बिल्कुल इसके बराबर आएगा। मैथ्स का एक पॉस्टुलेट है, मैं उसके अंदर नहीं जाना चाह रहा, बस यहाँ पे ये समझो कि ये वाला जो एंगल है वो ये वाला एंगल है, यहाँ पे जो एंगल था वो ये वाला एंगल है। अब हम लोग क्या करने वाले हैं कि फोर्स को रिजॉल्व, इस वेट को जो है रिजॉल्व करने वाले हैं। The components of weight, the components of weight will be, weight के जो कंपोनेंट है वो हमारे पास क्या क्या आएंगे, और यहाँ पे हम लोग वेट के जो कंपोनेंट्स हैं उन्हें भी परपेंडिकुलर और पैरेलल वाला बोल रहे हैं, प्लेन को प्लेन की रिस्पेक्ट से, कि प्लेन की प्लेन की डायरेक्शन के अंदर या प्लेन के पैरेलल जो जो कंपोनेंट आएगा वो वेट परपेंडिकुलर, वेट पैरेलल वाला कहलाएगा कंपोनेंट, और जो आपके पास परपेंडिकुलर डायरेक्शन के अंदर आएगा उसे हम लोग क्या बोलेंगे, वेट का परपेंडिकुलर वाला कंपोनेंट। एक्स और वाई नहीं बोलेंगे क्योंकि क्योंकि उसके अंदर आप लोगों को कन्फ्यूजन हो जाएगी। ज़्यादातर आप क्या करते हो कि डब्ल्यू एक्स जो है या फिर वेट का एक्स वाला कंपोनेंट जो होता है उसके साथ कॉस थीटा लगाते हो, है ना। लेकिन वो उस वक्त होता है कि जब आपके पास एंगल जो है वो ये वाला दिया हुआ हो, लेकिन इस केस के अंदर आपको एंगल ये वाला मिला हुआ है, इस केस के अंदर आपको एंगल ये वाला मिला हुआ है, तो परपेंडिकुलर और जो आपके पास बेस होती है वो चेंज होंगे। तो इसलिए हम लोग जो है वो इसको एक्स वाला नाम नहीं दे रहे क्योंकि कन्फ्यूजन ना होता कि। तो फ़र्ज़ करो कि ये हमने जो है वो एक्स और वाई वाले कंपोनेंट, एक्स और वाई वाले जो प्लेन है या फिर एक्सिस है हमारे वो, वो बना लिए। अब अगर हम लोग इसको, आ, इसके वेट को जो है वो रिजॉल्व करें तो कैसे रिजॉल्व करेंगे? आ, सबसे पहले तो हमारे पास दो एक्सिस हैं। अब आप लोगों ने जो है वो अगर कन्फ्यूजन से बचना है तो अपनी कॉपी को इस तरह से कर लेना ताकि आपको समझ में आए, मतलब ये इस तरह से हो जाए। अभी ये टेढ़ा हुआ हुआ है ना इस तरह से, तो काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो रही होगी आपको समझने में कि यार ये क्या हो गया। तो आप कॉपी को जो है वो इस तरह से टेढ़ कर देना, ये तो बोर्ड है इसको मैं जो है वो टेढ़ा नहीं कर सकता, आप कॉपी को जो है वो इस तरह से टेढ़ा कर देना ताकि आपकी समझ में आ जाए। मतलब इस तरह कर देना कि ये वाली चीज़ जो है वो कुछ इस तरह से बन जाए, तो फिर आपकी समझ में आ जाएगा कि, आ, किस तरह से जो हम लोग रिजॉल्व कर रहे हैं। रिजॉल्व किस तरह से होगा कि यहाँ से जो है एक परपेंडिकुलर, एक परपेंडिकुलर जो है वो इस तरह से ड्रॉ होगा और ये आपके पास वेट का पैरेलल वाला कंपोनेंट होगा या फिर वेट का एक्स वाला कंपोनेंट जो हम लोग बोलते हैं वो वाला होगा। तो इसे हम लोग पैरेलल का नाम दे रहे हैं। वेट का पैरेलल वाला कंपोनेंट जो कि प्लेन की डायरेक्शन के अंदर पैरेलल आ रहा है, और एक जो कंपोनेंट होगा वो आपके पास कौन सा होगा, ये वाला। एक जो कंपोनेंट होगा वो ये वाला होगा और ये वेट का परपेंडिकुलर वाला कंपोनेंट होगा। परपेंडिकुलर मतलब कि जो इस प्लेन के परपेंडिकुलर है, इस प्लेन की रिस्पेक्ट से जो आप लोग समझो कि ये वाला जो कंपोनेंट है हमारे पास ये पैरेलल है इस प्लेन के, और ये वाला जो कंपोनेंट आया है ये वाला वेट का, ये आपके पास परपेंडिकुलर वाला कंपोनेंट आया है जो कि इस प्लेन के परपेंडिकुलर है। तो अब अगर इन दोनों की वैल्यूज़ निकालना चाहूँ मैं तो कैसे निकाल सकता हूँ? सबसे पहले तो इस ट्राइंगल को कंसिडर करूँ, ये वाला ट्राइंगल ये 90 डिग्री है, ये 90 डिग्री है। आ, ये ट्राइंगल जो है आपको कुछ इस तरह से अगर अलग से ड्रॉ करें यहाँ पे हम लोग तो वो कुछ इस तरह से दिया हुआ है कि ये आपके पास जो है वो एक चीज़, ये दूसरी चीज़ और ये आपके पास जो है वो तीसरी चीज़, कुछ इस तरह से। ये 90 डिग्री है। और हमने क्या पढ़ा था उसके अंदर अपनी जब हम लोग ट्रिग्नोमेट्री पढ़ रहे थे कि 90 डिग्री के बिल्कुल अपोजिट जो साइड होती है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, हाइपोटेनियस। और अगर एंगल ये वाला है तो एंगल के बिल्कुल अपोजिट साइड जो होती है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, परपेंडिकुलर। बहुत बार जो ये हमने चीज़ डिस्कस की हुई है कि एंगल की जो अपोजिट साइड होती है उसको हम लोग परपेंडिकुलर बोलते हैं। 90 डिग्री के जो अपोजिट साइड होती है बिल्कुल सामने होती है उसे हम लोग जो है वो हाइपोटेनियस बोलते हैं। और इस एंगल के जो एडजेसेंट साइड होती है या फिर जो साइड बच जाती है आखिरी, उसे हम लोग बेस बोल रहे होते हैं। तो यहाँ पे अगर आप लोग देखो तो परपेंडिकुलर, हाइपोटेनियस और बेस आपके पास कौन कौन सी होंगी।
ये 90 डिग्री है, इसके अपोजिट साइड बिल्कुल ये वाली हाइपोटेनियस, ठीक है। हाइपोटेनियस के अंदर आपका कौन सा कंपोनेंट आ रहा है, वेट का अपना वाला कंपोनेंट, मतलब जो, आ, रिजल्टेंट है जिसको आप बोलते हो कि वो, वो वाला जो कंपोनेंट है वो आ रहा है। आ, एंगल के जो बिल्कुल साथ, साथ में है वो कौन सा कंपोनेंट आ रहा है, परपेंडिकुलर वाला। वेट का पैरेलल वाला जो आपके पास, आ, यहाँ पे कंपोनेंट है वो, वो, वो क्या है असल में, पी परपेंडिकुलर। और जो चीज़ बच गई वो आपके पास क्या होती है, बेस, या फिर जो एंगल के बिल्कुल एडजेसेंट साइड होती है उसे हम लोग क्या बोल रहे होते हैं, बेस। तो ये आपके पास जो है वो हाइपोटेनियस, परपेंडिकुलर और बेस आ गया। अब अगर हम लोग देखें और, आ, इसकी वैल्यू निकालना चाहें डब्ल्यू परपेंडिकुलर की, एक कंपोनेंट की डब्ल्यू परपेंडिकुलर की वैल्यू निकालना चाहें तो इसकी वैल्यू आपके पास किस तरह से निकलेगी। आ, हमने तीन रेशियोज पढ़े थे, sine theta is equals to perpendicular upon hypotenuse, base, आ, कौन सा था दूसरा, cos theta, cos theta is equals to base upon hypotenuse, और tangent theta is equals to, आ, आपके पास परपेंडिकुलर अपॉन बेस। ये तीन रेशियोज पढ़े थे हमने और यही तीन रेशियोज बेसिकली हम लोग लगाते हैं कंपोनेंट्स निकालने के लिए। ये हमने रेजोल्यूशन ऑफ वेक्टर के अंदर भी जो है काफ़ी बार किया हुआ है। तो अगर हम लोग देखें कि हमें ये वाला कंपोनेंट चाहिए वेट पैरेलल वाला, और आपके पास जो है वो इसका मतलब ये दोनों, आ, हम, आ, एक ही फार्मूले के अंदर आ रहे हों, ये चीज़ हमें पता हो और हमें ये निकालनी हो। आपको अगर जो है वो दे दी हो फोर्स और आपसे पूछा जा रहा हो कि फोर्स का एक्स वाला कंपोनेंट निकाल के बताओ, ठीक है, तो आप कैसे निकालते थे, साइन थीटा लगाते थे। साइन थीटा लगा के जो आप बोलते थे कि, आ, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस होता है एफ एक्स अपॉन एफ, इस तरह से, और फिर इसको इस तरफ भेज देते तो, आ, भेज देते थे तो एफ एक्स जो है वो आपके पास किसके इक्वल आ जाता था, एफ साइन थीटा, इस तरह से। तो हम भी यहाँ पे जो है वो यही करने वाले हैं कि अगर हमें ये वाली चीज़ चाहिए और ये वाली चीज़, आ, ज़्यादातर जो है वो गिवन होती है, तो इसकी रिस्पेक्ट से अगर हमें ये निकालना हो तो कौन सा वाला जो यहाँ पे रेशो है वो बिल्कुल सही होगा। अगर हम लोग देखें तो इन दोनों का रिलेशन चाहिए ना हमें, तो हाइपोटेनियस और परपेंडिकुलर ये किस रेशो के अंदर आते हैं, और वो अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे हमें पता लग रहा है कि ये साइन थीटा वाले के अंदर आ रहे हैं, परपेंडिकुलर और हाइपोटेनियस। तो हम जो यहाँ पे साइन थीटा लगाएंगे कि sine theta is equal to perpendicular upon hypotenuse, और परपेंडिकुलर यहाँ पे हमारे पास क्या है, वेट का पैरेलल वाला कंपोनेंट और जो आपके पास वेट खुद है वो, और पैरेलल वाला अगर चाहिए हो, ये पैरेलल वाला अगर आपको जो है वो निकालना हो तो, अ, पैरेलल इज इक्वल्स टू ये यहाँ पे आके मल्टीप्लाई हो जाएगा डब्ल्यू साइन थीटा। वेट का पैरेलल वाला कंपोनेंट जो है वो इस तरह से निकल आएगा। और अगर, अ, जो है वो ये वाला कंपोनेंट निकालना हो इसकी रिस्पेक्ट से, तो बेस और हाइपोटेनियस कौन से रेशियो के अंदर आ रहे हैं, कॉस के अंदर। तो यहाँ हम लोग लगाएंगे कि कॉस थीटा जो है वो आपके पास किसके बराबर होता है, बेस अपॉन हाइपोटेनियस। बेस क्या है, डब्ल्यू परपेंडिकुलर और अपॉन में जो है आपके पास ये वाला डब्ल्यू। और, अ, डब्ल्यू टी चाहिए हो, डब्ल्यू परपेंडिकुलर वाला कंपोनेंट चाहिए हो तो वो कैसे निकलेगा, W perpendicular is equals to W cos theta. ये आपके पास जो है वो दो कंपोनेंट्स आएंगे जो कि इन फार्मूलों से निकल के आपको दिख रहे होंगे। एक्स और वाई अगर करते ना आप तो आप लोगों को कन्फ्यूजन हो जाती, और शुरू में ही हमें जो है वो इसको पैरेलल वाला एक्सिस बोलना था और इसको परपेंडिकुलर वाला एक्सिस बोलना था। एक्स और वाई को भी फ़िलहाल भूल जाओ, वहाँ जाओगे तो आपको कन्फ्यूजन हो जाएगी, क्योंकि एंगल यहाँ पे जो हमें मिला हुआ वो ये वाला मिला हुआ है, ये वाला नहीं मिला हुआ। तभी जो है वो आपके पास आ, जो फार्मूले हैं वो चेंज होते रहेंगे। और ये आपने मैट्रिक की मैथ्स के अंदर जो देखा होगा कि अगर एंगल जो है वो चेंज हो जाए तो आपके पास परपेंडिकुलर और बेस जो है वो दोनों चेंज हो जाते हैं, तो उसकी वजह से फार्मूले भी चेंज हो जाते हैं। असल में आप इसको समझ रहे कि ये डब्ल्यू एक्स है, और जल्दी जल्दी में आप बोलोगे कि यार डब्ल्यू एक्स के साथ तो हम लोग कॉस थीटा लगाते थे, तो यहाँ पे कॉस थीटा लगा लगा दोगे, लेकिन आ क्या रहा होगा साइन थीटा, ठीक है। और यहाँ पे भी साइन थीटा आता है, आ, ये जल्दी जल्दी में कर दिए, या यहाँ जो है वो आपके पास कॉस थीटा आता है, एक्स के साथ जो है वो आपके पास कॉस थीटा आ रहा होता है। रेजोल्यूशन ऑफ अ वेक्टर निकाल के देख लेना। लेकिन वो उस सूरत के अंदर आ रहा होता है कि जब आपको जो ट्राइंगल है वो इस तरह से दिया हुआ हो, इस तरह से दिया हुआ हो, एंगल ये वाला दिया हो। इस केस के अंदर क्या हो रहा है कि हमें एंगल ये वाला दे दिया है, चेंज करके दे दिया है, तो परपेंडिकुलर और बेस जो है वो आपके पास चेंज हो जाएंगे और जो फॉर्मूले हैं वो भी आपके पास जो है वो चेंज हो जाएंगे। तो इन चीज़ों में आपने पढ़ना ही नहीं है, सिंपली इसको बोलो कि ये पैरेलल है, ये आपके पास परपेंडिकुलर है, तो वेट का जो पैरेलल वाला कंपोनेंट है वो हमने इस तरह से निकाला डब्ल्यू साइन थीटा से, और जो वेट का परपेंडिकुलर वाला कंपोनेंट है, ठीक है, वो ये वाला हमने इस तरह से निकाल लिया, मतलब ये इस वेट के रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स निकाल लिए हमने, दोनों जो आपस में जो है वो परपेंडिकुलर होते हैं। अब ये चीज़ हमने निकाल ली तो हम लोग बढ़ सकते हैं अपने केसेस के ऊपर, <clears throat> क्योंकि अब हमारे पास जो है वो चार फोर्सेस लग रही हैं, चार फोर्सेस लग रही हैं इस पूरे जो है वो ब्लॉक के ऊपर, और चारों की चारों जो है वो आपके पास एक ही एक्सिस के अंदर है। पहले क्या था कि ये जो वेट वाला था ये थोड़ा सा बाहर था, आ, अगर इसको हम लोग सही से करके बनाएं, अगर इसको हम लोग सही से करके बनाएं कि ये इस ब्लॉक के ऊपर कितनी फोर्सेस लग रही हैं, तो फ़र्ज़ करो कि ये आपके पास ब्लॉक है और ये आपके पास जो है वो प्लेन है, तो हम लोग देखें तो एक फोर्स यूँ लग रही है, सिर्फ फोर्सेस को देख रहे हैं, एक फोर्स यूँ लग रही है, एक फोर्स जो है वो यूँ लग रही है जो कि एफ वाली है, और एक अभी हमने देखा कि नीचे की डायरेक्शन के अंदर लग रही है यूँ, ठीक है, ये डब्ल्यू की जो है वो आपके पास परपेंडिकुलर वाली फोर्स थी, ये आर थी, ये आपके पास जो है वो छोटा एफ था, और एक जो फोर्स है वो हम लोग देख रहे हैं कि यूँ लग रही है इस डायरेक्शन के अंदर, तो इसका मतलब कि वो कुछ इस तरह से लग रही होगी। और ये फ्री वेक्टर है तो आप इसको कहीं भी जो है वो उठा के रख सकते हो, मतलब मैं अगर इसको उठा के यहाँ रख दूँ तो वेट का परपेंडिकुलर वाला कंपोनेंट, तो यहाँ से हमें जो है वो काफ़ी ज़्यादा आसानी होगी इसको एनालाइज करने में कि कब ये बॉडी जो है वो मूव करेगी, और मूव करेगी तो कितनी फोर्स से, या फिर कौन सी फोर्स ऐसी होगी कि जो रिस्पॉन्सिबल होगी इसको मूव करवाने के लिए। तो इसलिए जो है ये काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाएगा। पहले क्या था कि वेट जो था वो इस तरह से था, इस तरह से बीच में यूँ आ रहा था, तो इस तरह से बताना जो है काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। और अक्सर हम लोग यही करते हैं कि जब भी वेट जो है वो आपके पास बाहर होता है तो हम लोग क्या करते हैं कि इसको रिजॉल्व कर देते हैं और फिर हमें जो है वो इस तरह का केस मिल जाता है।
दो फोर्सेस एक ही एक्सिस के अंदर और दो फोर्सेस एक ही एक्सिस के अंदर। और अब आपको देखने से भी पता लग जाएगा, अगर यहाँ पे मैं पहला केस का नाम लिखूं तो आप वैसे ही बता दोगे कि जो पहला केस है वो कब फुलफिल होगा या फिर वो चीज़ जो है वो कब हो रही होगी। तो पहला केस जो है, ये जो फर्स्ट केस है वो हमारे पास क्या है कि when the body will be at rest, इसका मतलब कि फ्रिक्शन जो वो काफ़ी ज़्यादा हो, फ्रिक्शन इज़, इसको मिटाना पड़ेगा, इसको कहीं और यहाँ बना लेते हैं इसको, ये तो हमने कर लिया ना। तो इस वाली डायग्राम को अगर यहाँ बनाएं तो ये आपके पास जो है वो प्लेन है और ये आपके पास जो है ब्लॉक है। एक फोर्स यूँ लग रही है जो कि वेट की परपेंडिकुलर वाली फोर्स है, एक फोर्स जो ऊपर की तरफ लग रही है जो कि नॉर्मल रिएक्शन फोर्स है, एक फोर्स इस तरफ लग रही है जो कि आपके पास फ्रिक्शन की फोर्स है, और एक फोर्स जो यूँ लग रही है जो कि आपके पास वेट की पैरेलल वाली फोर्स है। अब यहाँ पे जो हम लोग आराम से काम कर सकते हैं और वो वाला हिस्सा जो है वहीं पे छोड़ दो। यहाँ पे आपके पास जो है वो पहला केस, फर्स्ट केस, और केस नंबर वन के अंदर आ, हमारे पास क्या है कि when the body will be at rest, और इसका मतलब क्या है कि फ्रिक्शन इज़ टू लार्ज, जब फ्रिक्शन काफ़ी ज़्यादा हो, फ्रिक्शन इज़ टू लार्ज। अब कोई बॉडी रेस्ट के अंदर कब होती है, या आप लोगों ने जो है वो मैट्रिक क्लास के अंदर इक्विलिब्रियम वाले टॉपिक के अंदर पढ़ा होगा कि बॉडी जब भी रेस्ट के अंदर होती है या फिर इक्विलिब्रियम की स्टेट के अंदर होती है तो उसे जो है वो कंडीशंस को फुलफिल करना पड़ता है। और वो कौन सी कंडीशंस होती हैं, आ, और यहाँ पे हम लोग लिखेंगे भी कि to be in state of rest the body must fulfil the conditions of equilibrium. Equilibrium की दोनों कंडीशंस को या फिर कम से कम एक एक कंडीशन को जो है वो दूसरी को हम लोग यहाँ पे जो है वो भी नहीं देख रहे, एक कंडीशन को जो है ये फुलफिल करनी चाहिए। ये वाली जो बॉडी है इसे एक कंडीशन को जो है वो फुलफिल करना पड़ेगा उस इस बॉडी को। और वो कौन सी आपके पास कंडीशन है कि summation of all the forces, summation of all the forces, यहाँ पे एक्स और वाई दोनों आएंगे कि एक्स एक्सिस की डायरेक्शन के अंदर जो भी फोर्स लग रही है इनके ऊपर उनका सम आपके पास जो है वो ज़ीरो आना चाहिए, और वाई एक्सिस की डायरेक्शन के अंदर जितनी भी फोर्सेस लग रही हैं उनका सम जो है वो आपके पास ज़ीरो आना चाहिए। तो ये पहली कंडीशन थी हमारे पास इक्विलिब्रियम की, और इसी को हम लोग देखेंगे अभी यहाँ पे। दूसरी टॉर्क वाली होती है, और टॉर्क यहाँ पे बेसिकली हम लोग वो उसके अंदर नहीं जा रहे, फोर्स सिर्फ देखेंगे कि फोर्सेस जितनी भी लग रही है उनका सम आपके पास ज़ीरो के इक्वल आना चाहिए।
एक्स एक्सिस की डायरेक्शन में या फिर एक एक्सिस में जितनी भी फोर्सेस लग रही हैं उनका सम जीरो के इक्वल आए, और दूसरी एक्सिस के अंदर या फिर दूसरी वाले जो आपके पास वाई होता है या फिर कोई भी यहाँ पे हमने परपेंडिकुलर बोला हुआ है इस एक्सिस को, तो इसके अंदर जितनी भी फोर्सेस लग रही हैं उसका सम जीरो के इक्वल आना चाहिए। तो ये वाली दोनों कंडीशन अगर फुलफिल होंगी तो तभी ये जो बॉडी है ये रेस्ट के अंदर होगी। तो अगर हम लोग इस वाली को देखें, इस वाली कंडीशन को देखें तो एक्स एक्सिस की डायरेक्शन में कितनी फोर्सेस लग रही हैं या पैरेलल वाली डायरेक्शन में कितनी फोर्सेस लग रही हैं, इसको पैरेलल बना दो कि हमने जो कंसिडर किया हुआ है यहाँ पे पैरेलल है, तो पैरेलल वाले एक्सिस के अंदर जितनी भी फोर्सेस लग रही होंगी उनका जो सम है वो जीरो के इक्वल आना चाहिए, और परपेंडिकुलर वाले एक्सिस के अंदर जितनी भी फोर्सेस लग रही होंगी उनका भी सम जीरो के इक्वल आना चाहिए, तभी जो बॉडी होगी वो आपके पास रेस्ट के अंदर होगी। तो अगर हम लोग देखें तो पैरेलल वाले डायरेक्शन के अंदर या पैरेलल वाले एक्सिस के अंदर कितनी फोर्सेस लग रही हैं इसके ऊपर, एक इस तरह से जो कि आपके पास जो है वो फ्रिक्शन की फोर्स है, और एक इस डायरेक्शन के अंदर जो कि आपके पास वेट की पैरेलल वाली फोर्स है, मतलब ये यहाँ से देखने से हमें पता लग रहा है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि आप जो है वो फोर्स, इसको फ्रिक्शन की फोर्स को और जब नेगेटिव के साथ पैरेलल वाली फोर्स को ऐड करो तो इसका आंसर ज़ीरो आना चाहिए, तभी जो है वो ये आपके पास किसके बराबर होगा, ये ये जो है वो आपके पास क्या होगा, रेस्ट के अंदर होगा। और वाई एक्सिस की डायरेक्शन के अंदर अगर हम लोग देखें तो दो फोर्सेस लग रही हैं, ये और ये, तो यहाँ पे लिखते हैं हम लोग के नॉर्मल रिएक्शन फोर्स और प्लस माइनस के साथ डब्ल्यू परपेंडिकुलर जो है वो ज़ीरो के इक्वल आनी चाहिए। ये आपके पास कंडीशन है रेस्ट के अंदर होने की, कि अगर ये रेस्ट के अंदर होगी तो ये वाली कंडीशन को फॉलो करेगी। और इन दोनों के साथ माइनस का साइन क्यों लगाया, क्योंकि हमने इसको पॉजिटिव ले लिया, इस वाली साइड पे जितनी भी आपके पास वेक्टर थे उनको पॉजिटिव ले लिया, और फिर जो दूसरी नेगेटिव अपोजिट डायरेक्शन के अंदर होंगे उसे हम लोग नेगेटिव का साइन देंगे। ये हमने वेक्टर वाले चैप्टर के अंदर देखा था कि अगर एक डायरेक्शन आप जो है पॉजिटिव ले रहे हो तो दूसरी डायरेक्शन के अंदर कोई भी वेक्टर आएगा वो खुद ब खुद नेगेटिव कहलाएगा। तो इसको हमने पॉजिटिव कहा तो ये आपके पास जो नेगेटिव आएगा डायरेक्शन की वजह से, जो नेगेटिव का साइन लगा है ये डायरेक्शन की वजह से लगा है। अच्छा, अब अगर हम लोग देखें तो plus minus minus F minus W one is equals to zero, और यहाँ पे भी जो है वो प्लस माइनस माइनस और आर माइनस का डब्ल्यू परपेंडिकुलर वाला जो इज इक्वल्स टू जीरो, ये इज इक्वल टू किस तरफ जाएगा तो आपके पास क्या हो जाएगा, F is equals to W parallel और R is equals to W perpendicular. तो ये आपके पास जो है वो कंडीशंस हैं कि जिनके ऊपर बॉडी रेस्ट के अंदर होगी। अगर फ्रिक्शन की फोर्स इस बॉडी के वेट के पैरेलल वाले कंपोनेंट के बराबर हुई और जो आपके पास नॉर्मल रिएक्शन की फोर्स इसके ऊपर लग रही है आ, ये बराबर हुई इसकी वेट के परपेंडिकुलर वाली फोर्स की, मतलब ये दोनों की दोनों चीज़ें आपस में बराबर हुई, तो, तो तब आपके पास क्या होगा कि बॉडी जो है वो आपके पास किसके अंदर होगी, रेस्ट के अंदर होगी। इफ दिस, यहाँ पे लिख भी सकते हैं कि if this two conditions, conditions satisfies, then the body will be in rest. Body कब रेस्ट में होगी कि जब ये दोनों फोर्सेस बराबर हों और जब ये दोनों फोर्सेस बराबर हों। और ये तो देखने से भी पता लग रहा है कि अगर एक बंदा इसको वहाँ पे खींच रहा है, एक बंदा यहाँ पे खींच रहा है, अगर ये दोनों के दोनों बराबर हुए तो ये कहीं भी नहीं जाएगा, ना आगे ना पीछे। और अगर ऊपर नीचे से भी इस तरह से भी खींच रहे हैं और दोनों के दोनों बराबर हुए तो बॉडी कहीं पे भी नहीं जाएगी, यहीं पे ही रहेगी। और ये फर्स्ट कंडीशन भी होती है इक्विलिब्रियम की। तो पहला केस आपके पास ये था और उससे जो हमें इक्वेशंस मिली वो कुछ इस तरह से मिली। उतारना है इसको तो आ, जो आप नोट कर सकते हो। हम दूसरे केस के ऊपर जो बढ़ने वाले हैं और दूसरे केस, केस को देखते हैं कि दूसरा केस क्या है। तो दूसरा केस जो है वो आपके पास कुछ इस तरह का है कि बॉडी जो है वो नीचे की तरफ मूव कर रही है, बॉडी नीचे की तरफ मूव कर रही है। ये आपके पास जो है वो सेकंड केस है या फिर केस टू भी बोल सकती हो इसको। बॉडी मूव्स डाउनवर्ड, बॉडी जो है वो आपके पास नीचे की तरफ मूव कर रही है और इसका मतलब क्या हुआ कि फ्रिक्शन जो है वो स्मॉल है, फ्रिक्शन इज सो स्मॉल। और बॉडी कब नीचे की तरफ मूव करेगी कि जब आपके पास फ्रिक्शन की जो फोर्स है वो काफ़ी ज़्यादा छोटी हो। तो इससे भी देख लेते हैं कि इसकी इक्वेशन क्या बनेगी <clears throat> जब फ्रिक्शन की फोर्स सबसे ज़्यादा स्मॉल हो। तो ये वाली कंडीशन तो वही है कि नॉर्मल रिएक्शन वाली, आ, फोर्स और डब्ल्यू जो आपके पास ये वाली है परपेंडिकुलर वाला जो कंपोनेंट है, ये दोनों तो बराबर ही होंगे। बॉडी यहाँ पे क्या है सेकंड केस के अंदर के नीचे की तरफ मूव कर रही है, इस डायरेक्शन के अंदर जो ये मूव कर रही है, यूँ इस डायरेक्शन के अंदर मूव कर रही है। तो ऐसा सिर्फ एक ही सूरत के अंदर पॉसिबल होगा कि जब आपके पास फ्रिक्शन की फोर्स कम हो जाए। आ, ये इस, इस डायग्राम को देखो, इससे समझ में आएगा। एक बंदा उस तरफ खींच रहा है, एक बंदा इस तरफ खींच रहा है। अब हम लोग केस क्या पढ़ रहे हैं कि ये वाली जो, आ, ये वाली जो बॉडी है, ये जो चीज़ है, ये नीचे की तरफ जा रही है। तो नीचे की तरफ जाने का क्या मतलब कि ये वाली जो फोर्स है, ये आपके पास ये वाला जो बंदा है ये इसको ज़्यादा तेज़ फोर्स से खींच रहा है और जो इसके पास फोर्स है वो कम है, तभी ये बॉडी जो है वो नीचे की तरफ आएगी। यहाँ पे फोर्स जो है वो आपके पास फ्रिक्शन की फोर्स होगी तो सही, लेकिन काफ़ी ज़्यादा कम होगी। तो अगर हमें जो है वो इक्वेशन बनानी हो या फिर ये बताना हो कि कितनी फोर्स ऐसी है कि जिस फोर्स की वजह से ये नीचे की तरफ आ रही है, तो वो कौन सी होगी force? The force by which the body will move downward वो किसके बराबर होगी? नेट फोर्स के बराबर। और नेट फोर्स हमने पढ़ी हुई है कि क्या होती है, कि अगर दो फोर्सेस बॉडी के ऊपर लग रही हो और बॉडी एक फोर्स की डायरेक्शन के अंदर मूव कर रही हो तो वहाँ पे जो है आपके पास अनबैलेंस फोर्स या फिर नेट फोर्स का कॉन्सेप्ट आता है। एग्जाम्पल हम लोग बहुत बार जो है उसकी डिस्कस कर चुके हैं, वही एग्जाम्पल कि एक जो है वो आपके पास यहाँ पे बंदा खड़ा हुआ है जो कि सात न्यूटन की फोर्स लगा रहा है और एक बंदा जो है यहाँ से छोटी सी फोर्स लगा रहा है जो जो कि आपके पास तीन न्यूटन की है। तो आपसे अगर पूछा जाए कि ये बॉडी किस तरफ जाएगी तो लाजमी सी बात है आप बोलोगे कि इस डायरेक्शन के अंदर, अच्छा इसको दस न्यूटन कर दो, ये दस न्यूटन है, तो आप जवाब यही दोगे कि बॉडी जो है वो इस तरफ जाएगी। तो फिर आपसे अगर फॉलोअप क्वेश्चन किया जाए कि बताओ कितनी फोर्स ऐसी होगी कि जो इस बॉडी को उस तरफ खींच रही होगी, तो शायद ज़ाहिर सी बात है आप बोलोगे सात न्यूटन की फोर्स, सात न्यूटन की फोर्स जो है वो इसको इस तरफ खींच रही है। क्यों? क्योंकि ये तीन न्यूटन भी तो लगा रहा है, ये इस दस न्यूटन से जो तीन न्यूटन है वो कैंसिल आउट कर देगी। मतलब दस न्यूटन की ये फोर्स लगा रहा है और बॉडी इसकी तरफ जा रही है, लेकिन ये तीन न्यूटन की फोर्स भी तो लगा रहा है इसकी तरफ पीछे की तरफ से, और वो जो तीन न्यूटन है वो इस दस न्यूटन में से कैंसिल हो जाएंगे, तो बाकी जितना बचेंगे वो आपके पास नेट फोर्स कहलाएगी, नेट फोर्स, और ये कितनी होगी सात न्यूटन। और आती कैसी है ये नेट फोर्स का फार्मूला क्या है, ये हमने काफ़ी बार पढ़ा हुआ है कि नेट फोर्स का जो फार्मूला होता है वो किसके बराबर होता है, बड़ी वाली फोर्स माइनस छोटी वाली फोर्स, टेन माइनस का थ्री, तो इसका मतलब सेवन और सेवन न्यूटन। तो ये नेट फोर्स जो है वो इतनी फोर्स होगी कि जिस फोर्स से ये इस तरफ जो वो जा रहा होगा। तो अगर यहाँ पे हम लोग देखें तो हमारा केस क्या है कि बॉडी जो है वो नीचे की तरफ मूव कर रही है, Inclined Plane के ऊपर नीचे की तरफ इस डायरेक्शन के अंदर जो है यूँ इस तरह से स्लाइड करती हुई नीचे की तरफ जा रही है। तो नीचे की तरफ जाने का मतलब ये है कि फ्रिक्शन की जो वैल्यू वो काफ़ी ज़्यादा छोटी हो गई है। और यहाँ पे इन्होंने बताया वो भी है ब्रैकेट के अंदर कि फ्रिक्शन जो है वो आपके पास काफ़ी ज़्यादा स्मॉल हो जाती है जब तो बॉडी नीचे की तरफ मूव करना स्टार्ट कर देती है। और कितनी फोर्स से नीचे की तरफ मूव करेगी, नेट फोर्स से। और वो नेट फोर्स कैसे आएगी, आप बड़ी वाली फोर्स से छोटी वाली फोर्स माइनस कर दो। बड़ी वाली फोर्स आपके पास क्या है, डब्ल्यू पैरेलल और माइनस का आपके पास जो है वो फ्रिक्शन। और इसका फॉर्मूला क्या है, ये हमने यहाँ पे निकाल के रखा हुआ है पहले से ही, और यहाँ पे जो हमें इसको पुट करना है जो कि क्या है डब्ल्यू साइन थीटा और माइनस का आपके पास जो है फ्रिक्शन। और अगर यहाँ पे मजीद इसको सॉल्व करो तो डब्ल्यू का जो फार्मूला होता है वो एम जी के इक्वल होता है, तो नेट फोर्स जो है वो किसके बराबर आएगी, एम जी साइन थीटा और माइनस का जो है वो आपके पास स्मॉल एफ। और आ, एक और भी बता देते कि एफ जो है वो आपके पास किसके इक्वल होता है, एम ए के, तो यहाँ पे फोर्स नेट की जगह भी जो है एम ए आ जाएगा। तो ये आपके पास जो है वो इक्वेशन है कि जिस इक्वेशन से आपको जो भी चीज़ निकालनी हो, चाहे मास निकालना हो, चाहे एक्सेलरेशन निकालनी हो या फिर फ्रिक्शन की वैल्यू निकालनी हो, तो आप इस इक्वेशन को जो है यूज़ कर सकते हो। और होगा क्या कि ये वाली इक्वेशन कब यूज़ करोगे कि जब आपको इस तरह से बताया हो न्यूमेरिकल के अंदर कि बॉडी जो है वो स्लाइड करती हुई आ रही है आ, एक Inclined Plane के ऊपर जिसके ऊपर फ्रिक्शन जो है वो काफ़ी ज़्यादा स्मॉल है, होगी उसकी कुछ ना कुछ वैल्यू होगी लेकिन कम होगी। और अगर इसी केस को हम लोग देखें तो जब हमें ऊपर से नीचे चीज़ें मूव करवानी होती हैं इस तरह से, आ, मतलब हम ये चाह रहे होते हैं कि बॉडी अगर हम लोग किसी Inclined Plane के ऊपर रखें और वो जो है वो रेस्ट के अंदर ना आए। काफ़ी सारे ऐसे Inclined Plane भी आपने देखे होंगे कि जिसके ऊपर आप बॉडीज़ रखो इस तरह से और वो वहीं पर रुकी हुई होती हैं। उस केस के अंदर क्या होता है कि उसके अंदर जो फ्रिक्शन की वैल्यू होती है वो काफ़ी ज़्यादा होती है। लेकिन जहाँ पे हमें ये चीज़ चाहिए होती है कि हमें बॉडी को नीचे की तरफ इस तरह से मूव करवाना होता है, तो वहाँ पे, अ, फ्रिक्शन की वैल्यू जो हम लोग काफ़ी ज़्यादा कम करते हैं। और इसकी जो, अ, डेली लाइफ एग्जांपल्स हैं वो आप लोगों ने बचपन के अंदर अगर स्लाइड जो है वो ली हो इस तरह की जो पार्क्स वगैरह में बनी हुई होती हैं और वाटर पार्क के अंदर भी जो बनी हुई हैं, तो स्लाइड्स के अंदर वो लोग क्या कॉन्सेप्ट करते हैं, फिर क्या करते हैं कि फ्रिक्शन को कम से कम किया जाता है वहाँ पे। आ, सबसे पहले तो अगर आप नॉर्मल वाली स्लाइड्स को देखो जो पार्क के अंदर होती हैं, तो उसका जो सर, उसकी जो सरफेस है वो ऐसे मटेरियल से बनाई जाती है कि जब उसके ऊपर कोई चीज़ रखें हम लोग तो फ्रिक्शन जो है वो काफ़ी ज़्यादा, आ, जो है वो उसके अंदर प्रोड्यूस हो, या फिर फ्रिक्शन की वैल्यू जो काफ़ी ज़्यादा कम से कम हो, ताकि जैसी बॉडी रखें और वो नीचे की तरफ जाए, इस तरह से स्विंग करती हुई नीचे की तरफ जाए। और वाटर पार्क के अंदर अगर आपने देखा हो तो वो स्लाइड्स के अंदर से पानी भी जो है उस तरह से नीचे की तरफ जो है वो, आ, खोला हुआ होता है उन्होंने, स्लाइड्स के अंदर पानी भी जा रहा होता है यूँ, जो कि फ्रिक्शन की वैल्यू को और ज़्यादा कम कर देता है। और वहाँ से जो हम लोग फिर अच्छे से स्लाइड करते हुए जो नीचे की तरफ जा रहे होते हैं, तो वहाँ पे भी जो है वो ये वाला कॉन्सेप्ट लगाया होता है कि फ्रिक्शन को काफ़ी ज़्यादा कम कर दो अगर आपको ये चाहिए कि बॉडी नीचे की तरफ जाए। और अगर आपको जो है वो कोई उसकी चीज़ निकालनी है, एक्सेलरेशन निकालनी है कि कितनी एक्सेलरेशन से बॉडी नीचे की तरफ जा रही है, तो ये वाला फॉर्मूला जो इस्तेमाल होगा। इसके अंदर आपको मास चाहिए होगा, ग्रेविटी की वैल्यू तो हमें पता है 9.8, थीटा पता होना चाहिए कि इसका जो है वो थीटा कितना ग्राउंड के साथ, और फ्रिक्शन जो है वो, आ, जितनी भी है कम है अगर तो वो कितनी है, तो वो इस केस के अंदर आई है। तीसरा और आखिरी केस, आ, जो है वो हमारा रह गया है, उसको भी देख लेते हैं। और वो क्या है कि बॉडी मूव होना frictionless inclined plane, third case है। और थर्ड केस क्या है कि body moves on a frictionless inclined plane. और इसका मतलब तो सबको समझ में आ गया होगा कि फ्रिक्शन जो है वो आपके पास ज़ीरो के इक्वल आ गई है यहाँ पे। और ये आइडियल केस होता है, हम लोग फ्रिक्शन को बिल्कुल भी ख़त्म जो है वो नहीं कर सकते। आ, जितना भी आप कम कर लो, थोड़ी सी वैल्यू जो है फ्रिक्शन की कहीं ना कहीं जो है वो मौजूद रह जाती है, मतलब फ्रिक्शन को बिल्कुल ही हम लोग जो है वो कम नहीं कर सकते। आ, बज़ाहिर ये वाला जो यहाँ ये हमारे पास बोर्ड है ये काफ़ी प्लेन दिख रहा है, लेकिन इसके अंदर भी जो है फ्रिक्शन की वैल्यू होगी। जब आप इसको जूम आउट करोगे तो, आ, थोड़े बहुत इसकी जो सरफेसेज हैं वो आपको रफ दिखेंगी, जिसकी वजह से प्रो-, आ, जो आपके पास फ्रिक्शन की वैल्यू है वो यहाँ पे प्रोड्यूस हो रही होती है।
आ, तो ये वाला जो केस है हमारे पास आइडियल केस है। आइडियल मतलब कि ऐसा इमेजिनरी है, रियल रियलिटी के अंदर जो है ये एग्जिस्ट नहीं करता कि एक ऐसा हमारे पास प्लेन हो कि जो फ्रिक्शन लेस हो, उसके अंदर फ्रिक्शन हो ही ना, तो उसके ऊपर जो बॉडी है वो नीचे की तरफ किस तरह से मूव करेगी और उसकी इक्वेशन किस तरह से बनेगी वो हम लोगों ने जो यहाँ पे बतानी है। और इसके अंदर जो है वो पिछले वाली इक्वेशन को ही हम लोग यूज़ करेंगे जो हमने पिछले वाली इक्वेशन के अंदर बनाई। सेकंड केस के अंदर जो हमने इक्वेशन बनाई, इस तरह से अगर यहाँ पे उसको रेफरेंस दे के लिखें कि M A is equals to M G sine theta, कुछ यही थी और माइनस का एफ, पिछले वाली केस थी। इक्वेशन टू हमें ये बताती है। अब अगर बॉडी <coughs> इसके ऊपर जो नीचे की तरफ मूव कर रही है, इसका मतलब क्या है कि फ्रिक्शन ज़ीरो है। आ, यहाँ पे बताया वो भी है कि फ्रिक्शन लेस Inclined Plane है, तो इसका क्या मतलब हुआ कि फ्रिक्शन की वैल्यू ज़ीरो। इस वाली इक्वेशन के अंदर ये वैल्यू पुट कर दो तो M A is equals to M G sine theta, और फ्रिक्शन बिल्कुल ही ख़त्म हो गई तो यहाँ पे जो है वो आपके पास ज़ीरो आ जाएगा। और ज़ीरो लिखो ना लिखो एक ही बात है, इसका मतलब कि ये वाला जो कंपोनेंट है इस वाली इक्वेशन से बिल्कुल ही गायब हो जाएगा। और अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो इस मास से ये मास भी कट रहा है, तो इसका मतलब कि जो फाइनल इक्वेशन बनेगी हमारे पास वो क्या बनेगी कि A is equals to G sine theta, A is equals to G sine theta. और ये इक्वेशन जो है वो हमारे पास कौन सी है कि जब आपके पास फ्रिक्शन लेस Inclined Plane हो और उसके ऊपर बॉडी इस तरह से नीचे की तरफ मूव कर रही हो, तो उसके अंदर सिर्फ एक चीज़ जो है वो यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं कि एक्सेलरेशन, मतलब आपसे न्यूमेरिकल्स के अंदर या वैसे अगर साइंटिफिक रीज़न पूछा जाए तो वो इस तरह से पूछा जाएगा कि बताओ एक बॉडी है वो मूव कर रही है, उसकी एक्सेलरेशन जो है वो incline frictionless inclined plane के ऊपर कितनी होगी। तो यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो जो एक्सेलरेशन है, जो उस बॉडी की जो incline frictionless inclined plane के ऊपर जो बॉडी मूव कर रही है उसकी जो एक्सेलरेशन है वो डिपेंड करती है सिर्फ दो चीज़ों के ऊपर, acceleration, acceleration on frictionless inclined plane of a body, frictionless inclined plane of the body depends on only two things. दो चीज़ों के ऊपर सिर्फ डिपेंड कर रही है। पहली चीज़ क्या है? ग्रेविटी, और दूसरी चीज़ क्या है? थीटा। इन दोनों चीज़ों के ऊपर जो है डिपेंड करती हैं। और यहाँ पे अगर आप गौर करो तो मास कहीं भी नहीं आ रहा, मतलब ये कि अगर कोई बॉडी फ्रिक्शनलेस Inclined Plane के ऊपर मूव कर रही है तो उसकी जो एक्सेलरेशन है वो इन दोनों चीज़ों से जो है वो पता की जाएगी, या फिर इन दोनों चीज़ों से जो है वो आपको पता लगेगी। पहली क्या कि एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी जो कि 9.8 होती है, और दूसरी चीज़ क्या, थीटा। ये भी कांस्टेंट है आपके पास, जी भी जो है वो आपके पास 9.8 है। सिर्फ एक चीज़ के ऊपर डिपेंड कर रही है जो कि आपके पास थीटा है। थीटा जितना भी होगा उस हिसाब से जो है वो आपके पास एक्सेलरेशन ऑल्टर होगी। और यहाँ पे एक साइंटिफिक क्वेश्चन भी आता है काफ़ी बार कि बताओ हमारे पास एक फ्रिक्शनलेस Inclined Plane है, उसके ऊपर जो है वो हमारे पास एक बहुत भारी चीज़ हमने रखी हुई है और एक तरफ जो है वो हमने एक छोटी सी चीज़ रखी हुई है। एक बड़ा ट्रक और एक टॉय वाला ट्रक जो होता है, मतलब जो प्लास्टिक का ट्रक होता है। अगर ये दोनों चीज़ें हम लोग Inclined Plane के ऊपर रख दें तो बताओ पहले कौन सी चीज़ जो वो नीचे आएगी। तो यहाँ पे गलती काफ़ी सारे जो है वो बच्चे करते हैं और वो बोलते हैं कि जो भारी वाला ट्रक है या फिर कोई भारी चीज़ अगर हम लोग उसके ऊपर रखें तो वो ज़्यादा ज़्यादा जल्दी नीचे आएगी और जो हल्की वाली है वो कम नीचे आएगी। लेकिन अगर यहाँ पे आप देखो तो मास कहीं पे भी यहाँ पे जो है वो आपको नहीं लिखा हुआ नज़र आएगा। इसका मतलब क्या हुआ कि एक्सेलरेशन जो है वो इंडिपेंडेंट है मास के। यहाँ लिख भी लो ये वाली चीज़ कि एक्सेलरेशन जो है वो इंडिपेंडेंट है, इंडिपेंडेंट है ऑफ मास। और ऑन फ्रिक्शनलेस Inclined Plane, ये भी लिखना कि फ्रिक्शनलेस Inclined Plane के ऊपर जो है वो आपके पास इंडिपेंडेंट होता है। अगर फ्रिक्शन होगी तो फिर तो डिपेंडेंट होगा, जो कि हमने देखा था कि एम जी ये यहाँ पे जो आपके पास मास आ रहा था। लेकिन अगर जो है वो आपके पास फ्रिक्शनलेस Inclined Plane हुआ तो एक्सेलरेशन इंडिपेंडेंट होगी मास की, चाहे आप इतनी सी चीज़ रखो, चाहे आप इतनी बड़ी चीज़ रखो, चाहे आप बहुत बड़ी चीज़ रखो Inclined Plane के ऊपर, सारी की सारी सेम एक्सेलरेशन के साथ नीचे आएंगी। क्यों? क्योंकि उसके ऊपर फ्रिक्शन बची नहीं है और सिर्फ जो है वो आपके पास जी और साइन थीटा जो है वो डिपेंड करता है, और इसी की वजह से जो है वो नीचे की तरफ बॉडी, मतलब इतनी ही एक्सेलरेशन के साथ नीचे की तरफ जो है वो बॉडीज आ रही होंगी और सिर्फ एक थीटा जो है वो उसके ऊपर डिपेंड करता है। तो ये आपके पास जो है वो तीसरा केस था। और एक चौथा जो केस है वो हम लोग खुद से बना लेते हैं और ख़ुद से जो पढ़ लेते हैं, वो आपकी बुक के अंदर या नोट्स के अंदर शायद आपको ना मिले, लेकिन प्रॉब्लम के अंदर जो है वो कहीं पे एक आया हुआ है, तो हम लोग उसे पहले से यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं ताकि प्रॉब्लम के अंदर जो है वो गलती ना हो। और वो केस कुछ इस तरह का है, उसके अंदर थोड़ा सा आपने जो दिमाग लगाना होता है। चौथा केस ये पार्ट नहीं है इसका, ये हम लोग वैसे ही खुद से कर रहे हैं। तो फोर्थ केस है आपके पास, और ये क्या है कि when car moves upward, कि जब कार जो है वो आपके पास Inclined Plane के ऊपर ऊपर की तरफ जा रही हो by force of engine, by force of engine, engine की फोर्स से जो है वो कोई कार Inclined Plane के ऊपर इस तरह से मूव कर रही हो। तो ये आपके पास फ़र्ज़ करो कि वही Inclined Plane है, ये थीटा है, ये आपके पास जो है वो ग्राउंड है, और इसके ऊपर एक कार जो है वो मूव करती हुई यूं ऊपर की तरफ जा रही है, और किस फोर्स से? इंजन की फोर्स से, मतलब इंजन स्टार्ट किया हुआ और वो जो इंजन है वो इसका आगे आगे की तरफ इसको जो है वो खींच के लेके जा रहा है। तो एक फोर्स जो है वो आपके पास ये आ गई, जिसे हम लोग बोल देते हैं कि ये फोर्स ऑफ इंजन है, ठीक है। और अगर हम लोग देखें तो इसके ऊपर एक फोर्स जो लग रही होगी इस, इस डायरेक्शन के अंदर, जो कि नॉर्मल रिएक्शन फोर्स होती है। एक फोर्स जो वो आपके पास क्या लग रही होगी, ये वेट की फोर्स, और वेट की फोर्स को भी जो आप लोग डिवाइड कर दो, कंपोनेंट्स के अंदर तोड़ दो, जैसे हमने तोड़ा हुआ था पीछे। एक जो है वो आपके पास इस तरह से आएगा वेट का, आ, परपेंडिकुलर वाला कंपोनेंट, वेट का परपेंडिकुलर वाला कंपोनेंट, और एक जो है वो कुछ इस डायरेक्शन के अंदर आता है और ये वेट का पैरेलल वाला कंपोनेंट होता है। तो वो हम लोग जो है वो कुछ इस तरह से बना लेते हैं यहाँ पे कि वेट का पैरेलल वाला कंपोनेंट जो है वो यहाँ पे आ रहा होगा। और इस डायरेक्ट इस वाले केस के अंदर अगर हम लोग फ्रिक्शन देखें तो फ्रिक्शन कहाँ पे होगी, फ्रिक्शन की जो फोर्स है वो किस डायरेक्शन के अंदर लग रही होगी, इस डायरेक्शन के अंदर तो नहीं लग रही होगी। फिर किस डायरेक्शन के अंदर लग रही होगी, जिस डायरेक्शन के अंदर बॉडी मूव कर रही होती है उसके अपोजिट डायरेक्शन के अंदर फ्रिक्शन लगती है। और फ्रिक्शन का जो हमारा टॉपिक है वो आ, अगली वीडियो के अंदर या अगले lecture का टॉपिक होगा। अब यहाँ पे जो है फ्रिक्शन का कॉन्सेप्ट आ रहा है तो इसलिए जो है वो थोड़ा सा डिस्कस करना पड़ रहा है कि बॉडी जिस भी डायरेक्शन के अंदर मूव कर रही होती है, फ़र्ज़ करो कि बॉडी अगर जो है वो इस डायरेक्शन के अंदर मूव कर रही है तो जो फ्रिक्शन की फोर्स होती है वो इस डायरेक्शन के अंदर लगती है। इसको रोकने के लिए फ्रिक्शन की फोर्स ही है कि जो रेजिस्टेंस फोर्स है मोशन के अगेंस्ट लगेगी, तो यहाँ पे जो फ्रिक्शन की फोर्स होगी वो इस डायरेक्शन के अंदर होगी। तो दो फोर्सेज जो है वो बैकवर्ड डायरेक्शन के अंदर, एक फोर्स आगे वाली डायरेक्शन के अंदर और बाकी ये वाली दो। तो अगर हम लोग देखें कि इसकी अगर हम लोग इक्वेशन बनाएं तो इसको तो हम लोग नहीं देखते क्योंकि ये दोनों फोर्सेस बैलेंस होती हैं, जितनी इसकी वेट की फोर्स होती है उतनी सरफेस जो ऊपर की तरफ भी फोर्स लगा रही होती है। अब अगर यहाँ पे देखें तो इक्वेशन क्या बनेगी, force of engine is equals to, या सबसे पहले हम लोग यहाँ पे लिख लेते हैं कि कितनी फोर्सेस इस बॉडी के ऊपर लग रही हैं। तो सबसे पहली तो फोर्स लग रही है इंजन की, सेकंड जो फोर्स लग रही है वो आपके पास फोर्स लग रही है डब्ल्यू पैरेलल वाली, एक एक्सिस की अगर हम लोग बात करें ये वाली की, और जो तीसरी फोर्स इसके ऊपर लग रही है वो कौन सी लग रही है, फ्रिक्शन की फोर्स। और यहाँ पे अगर आ, हम जो है वो नेट फोर्स देखें कि कितनी ऐसी फोर्स है जो इसको ऊपर की तरफ लेके जा रही है। हमने शुरू में ये बताया ना कि बॉडी जो है वो ऊपर की तरफ जा रही है, फिर ये जो कार है ये वो इस तरह से क्लाइंब करती हुई इस Inclined Plane के ऊपर इस तरह से ऊपर की तरफ जा रही है। तो कितनी ऐसी फोर्स होगी कि जो इसको ऊपर की तरफ लेके जा रही होगी। फोर्स जो इसका इंजन लगाना है लगा रहा है सारी की सारी, लाजमी सी बात है कि वो सारी की सारी थोड़ी इसको ऊपर की तरफ खींच रही होगी। फ़र्ज़ करो कि ये लगा रहा है इसके ऊपर दस न्यूटन की फोर्स, इंजन जो इसका फोर्स लगा रहा है इस गाड़ी के ऊपर, इसको ऊपर इसको ऊपर की तरफ खींचने के लिए वो दस न्यूटन की फोर्स लगा रहा है, लेकिन ये भी तो खड़े हुए हैं, ये भी तो माइनस होंगे इसमें से, ये अपोजिट डायरेक्शन के अंदर लग रहे हैं। तो यहाँ पे अगर हम लोग इनको वैल्यूज़ दे दें कि जो इसके वेट की पैरेलल वाली फोर्स है जो इसको अपोजिट डायरेक्शन के अंदर इस तरह से लग रही है वो टू न्यूटन की है, और जो फ्रिक्शन की फोर्स है यहाँ पे वो थ्री न्यूटन की है। तो आप से अगर सवाल पूछा जाए बताओ कि कितनी ऐसी फोर्स है कि जो इसको ऊपर की तरफ लेके जा रही है, तो लाजमी सी बात है आप बोलोगे कि पाँच न्यूटन। और वो कैसे किया होगा कि इस दस में से ये दोनों जो है वो आपने माइनस करवा दिए होंगे।
कि भाई ये दोनों जो आपके पास माइनस हो रहे हैं इसमें से, क्यों? क्योंकि ये इसको रोक रहे हैं, ऊपर की तरफ नहीं जाने दे रहे। तो इसके इंजन की जो दस न्यूटन की फोर्स है वो आपके पास ज़ाया हो जाएगी। दस न्यूटन की जो फोर्स है उसमें से पाँच न्यूटन जो है वो ज़ाया हो जाएगी, क्योंकि ये दोनों के दोनों जो है अपोजिट डायरेक्शन के अंदर लगा रहे होंगे। तो यहाँ पे जो नेट फोर्स का फॉर्मूला बनेगा वो क्या बनेगा कि फोर्स ऑफ इंजन में से आप माइनस करवा दो ये वाली दोनों की दोनों फोर्सेस, पैरेलल वाली और प्लस कौन सी, फ्रिक्शन वाली। और अगर इसको खोलो तो आपके पास जो इक्वेशन बनेगी वो कुछ इस तरह से बनेगी कि फोर्स ऑफ इंजन माइनस का वेट का पैरेलल वाला कंपोनेंट और आपके पास जो है वो एफ। और अगर यहाँ पे वैल्यूज़ डाल दो तो ये एम ए बन जाएगा, ये फोर्स ऑफ इंजन बन जाएगी और जो है ये आपके पास एम जी साइन थीटा बन जाएगा और माइनस का एफ। तो ये जो है वो आपके पास इक्वेशन बनेगी और इसे हम लोग जो है वो न्यूमेरिकल के अंदर ही देख लेंगे। ये बेसिकली एक न्यूमेरिकल के अंदर आएगा। न्यूमेरिकल का नंबर मुझे नहीं याद, न्यूमेरिकल के अंदर बिल्कुल इसी तरह का जो कॉन्सेप्ट है वो दिया हुआ है, तो हमने इसको एक अलग से केस बना के यहाँ पे जो है वो आ, देख लिया है। तो सिर्फ एक चीज़ रह गई हमारे पास फ्रिक्शन वाला टॉपिक, और वो पूरे का पूरा जो है वो हम लोग फिर अगले lecture के अंदर कवर करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।